नमस्कार दोस्तों, आइए जीव विज्ञान के 20 प्रश्नों पर पुनः बात करते हैं। पहला प्रश्न है, आज सभी प्रश्न विटामिन से संबंधित होंगे। विटामिन से संबंधित विभिन्न परीक्षाओं में क्या-क्या प्रश्न पूछे गए हैं उसको हमने संग्रहित करके एक साथ लाया है। तो पहला प्रश्न है, विटामिन की खोज किसने की? सही उत्तर है विकल्प डी, सी फंक। दूसरा है, विटामिन क्या होता है? सही उत्तर है विकल्प बी, कार्बनिक यौगिक। नेक्स्ट तीसरा है, किस यौगिक के समूह को सहायक आहार कहा जाता है या किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है या किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? इसका सही उत्तर है विकल्प सी, विटामिन। ये तीन गुण जो है विटामिन के हैं। विटामिन के बारे में ये तीन तथ्य हैं। चौथा है, कौन सा विटामिन प्रतिऑक्सीकारक है? इसका सही उत्तर है विकल्प A, vitamin C. Vitamin A, A, C व ई प्रतिकारक है। पांचवा है, छिली हुई सब्जी को धोने से तथा खाना पकाने व भंडारण के दौरान आसानी से नष्ट होने वाला विटामिन है। इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी, विटामिन सी। नेक्स्ट है, किसी सब्जी से प्राप्त न हो सकने वाला विटामिन है। इसका सही उत्तर है विकल्प D, vitamin D. Vitamin D शरीर के अंदर सूर्य के प्रकाश से बनता है। नेक्स्ट है, सातवां सही मिलान करें। इसका हो जाएगा रतौंधी विटामिन ए की कमी से, स्कर्वी विटामिन सी की कमी से, रिकेट्स विटामिन डी की कमी से और रक्त का थक्का विटामिन के की कमी से नहीं बनता है। आठवां है, खमीर ये ईस्ट महत्वपूर्ण स्रोत है। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, विटामिन बी का। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की मदद से खमीर से दवा बनाई जाती है। नौवां है, उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है।
इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी, विटामिन सी। सब्जी से हमें प्राप्त नहीं होता है विटामिन डी और मांसाहारी भोजन से हमें प्राप्त नहीं होता है विटामिन सी। दसवां है, कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, विटामिन डी। ग्यारहवां है, फिर सही मिलान करें तो रेटिनॉल विटामिन ए का रासायनिक नाम है, एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का रासायनिक नाम है, कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का रासायनिक नाम है और टेकोफेरॉल विटामिन ए का रासायनिक नाम है। बारहवां है, विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में है? तो ये सही उत्तर होगा प्रोथ्रोम्बिन। प्रोथ्रोम्बिन यकृत में पाया जाता है। प्रोथ्रोम्बिन की मदद से रक्त का स्कंदन रोकता है। प्रोथ्रोम्बिन यकृत में पाया जाता है जो रक्त का स्कंदन रोकता है, यानी ब्लड क्लॉटिंग, जब रक्त बहने लगता है तो उसके रक्त स्राव को रोकता है विटामिन के प्रोथ्रोम्बिन की मदद से। तेरहवां है, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? सही उत्तर होगा विकल्प बी, विटामिन बी व विटामिन सी। विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलनशील है और शेष जितने भी विटामिन है वो वसा में घुलनशील है। चौदहवां प्रश्न देखिए, वसा में घुलनशील विटामिन कौन सी है? तो इसका सही उत्तर होगा कैल्सीफेरॉल, केरोटीन व टेकोफेरॉल, विटामिन बी। बी हो गया, बी कॉम्प्लेक्स सीरीज में एक आता है साइकोबालामिन जो जल में घुलनशील है, राइबोफ्लेविन बी कॉम्प्लेक्स सीरीज का है जो जल में घुलनशील है, और थायमिन ये बी कॉम्प्लेक्स सीरीज का है। और बच जाते हैं कैल्सीफेरॉल, टेकोफेरॉल और केरोटिन जो कि वसा में घुलनशील है। हमने बताया था कि विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलनशील है और शेष सभी वसा में घुलनशील है। ये, ये सभी विटामिन के रासायनिक नाम हैं। पंद्रहवां है, ऐसा कौन सा विटामिन है जिसकी अत्यधिक मात्रा, मात्रा में सेवन से शरीर में संग्रहित हो जाते हैं और घातक प्रभाव डालते हैं? इसका सही उत्तर होगा विटामिन ए व विटामिन डी, विकल्प ए। विटामिन ए व विटामिन डी वसा में घुलनशील है, जो ऊतकों में संचित हो जाते हैं, जिससे शरीर को हानिकारक प्रभाव डालता है। सोलहवां है, गाजर में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो सही उत्तर होगा विकल्प ए, विटामिन ए। गाजर एक रंगीन फल है और रंगीन फलों में मुख्यतः विटामिन ए पाया जाता है। सत्रहवां है, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने रोकने वाला तथा शरीर को प्रतिरक्षा प्रदान करने वाला विटामिन कौन सा है? सॉरी, ये होगा विटामिन ए। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, विटामिन ए। अठारहवां है, कौन सा विटामिन सामान्यतः मूत्र द्वारा मानव शरीर में उत्सर्जित हो जाता है? ये जो विकल्प है यह है बी प्लस सी, यानी विकल्प बी और सी होगा। कौन सा विटामिन सामान्यतः मूत्र द्वारा मानव उत्सर्जित करता है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, विटामिन बी और विटामिन सी। चूँकि विटामिन बी और सी जल में घुलनशील है, अतः मूत्र द्वारा ये बाहर निकल जाता है। और सत्रह का उत्तर था मानव शरीर में संक्रमण को रोकने वाला तथा शरीर को प्रतिरक्षा प्रदान करने वाला विटामिन होगा, ये विटामिन, इसे ए पढ़ेंगे तो विटामिन ए होगा। उन्नीसवां है, किस विटामिन का संश्लेषण यकृत में किया जाता है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, विटामिन के। यकृत में प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण होता है जो रक्त स्राव को रोकता है। बीसवां है, विटामिन ए मुख्यतः कहाँ संग्रहित होता है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, यकृत। यानी विटामिन के का संश्लेषण यकृत में होता है और विटामिन ए यकृत में संग्रहित होता है। तो ये था बायोलॉजी के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। उम्मीद है आपने अभ्यास किया होगा। आने वाली परीक्षाओं में भी ये प्रश्न पूछे जाएंगे। उम्मीद है कि आप लोग अभ्यास करेंगे और इसे अच्छे से याद कर लेंगे। तो अगर ये हमारा प्रयास आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों मित्रों के बीच शेयर करिए। धन्यवाद।